हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं SUDHA MISHRA, Calibre Adda पे आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं हिंदी। हिंदी में हमारा टॉपिक चल रहा है विलोम का। विलोम शब्द क्या होते हैं, कैसे पहचानेंगे और उसकी प्रैक्टिस कैसे करेंगे, वो चीज़ें मैं आपको पिछले दो वीडियो में करा चुकी हूँ। मैंने उसका अर्थ भी बताया, कैसे उसको पहचानेंगे उसका भी तरीका बताया और उसके करीब सत्तर क्वेश्चंस की हम प्रैक्टिस भी कर चुके हैं। आज फिर नए तीस प्रश्नों के साथ मैं अभ्यास सेट के साथ मैं उपस्थित हूँ आपके सामने। आपने पिछला जो किया है उसको तो रिवाइज कर ही लीजिए, साथ के साथ जैसे मैं तीस क्वेश्चन है, तीस क्वेश्चन में आप भी मेरे से पहले आंसर लिखते भी चलिए कि देखिए आपको कितना आता है। बाकी सही आंसर क्या है वो मैं बताती चल रही हूँ। अपने आप में ये काउंट करते चलिए कि तीस में आपको कितने नंबर मिले, ठीक है। और वो नंबर कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। कम, और वीडियो आपका चल ही रहा है, लाइक तुरंत कर दीजिए, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर करते रहिए। कमेंट सेक्शन में हाँ कितने नंबर आपके आए वो ज़रूर मेंशन करते रहिए, ठीक है। मेरे से पहले आप आंसर लिख दीजिए, अगर नहीं आता है तो आंसर तो मैं बता ही रही हूँ, ठीक है। और अपने फ्रेंड को ये ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि जितने क्वेश्चन मैं ला रही हूँ वो क्वेश्चन कभी ना कभी एग्जाम में ज़रूर आए हुए, एग्जाम्स के आए हुए क्वेश्चन हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये एग्जाम में आगे भी आएँगे। एग्जाम्स में क्वेश्चन यहीं से ही फंसेंगे, इतना आप श्योर रहिए। तो इसलिए ये प्रैक्टिस सेट आप ज़रूर करते रहिए, अपने फ्रेंड को शेयर करिए, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. अपने फ्रेंड की केयरिंग करिए, मेरी भी केयरिंग करिए। जितना आप शेयर करेंगे उतना मुझे बूस्टर थिंग्स मिलती रहेंगी, मैं बूस्ट होती रहूँगी। इसलिए हम इसको पढ़ते रहेंगे, प्रैक्टिस सेट करते रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस सेट, ठीक है। प्रैक्टिस सेट पहले भी बताया था कि पहचानने से पहले हमको उसका अर्थ जान लेना जरूरी है, क्योंकि जब एग्जाम में चार ऑप्शन होते हैं तो दो तो बिल्कुल आ, समझ में आते हैं कि ये ऑप्शन गलत ही है, पर दो ऑप्शन ऐसे होते हैं कि ये पहचान में नहीं आता है कि ये सही है, इन दोनों में से कौन सा होगा, हम इसमें यही कंफ्यूज होते हैं। तो जब हम शब्दों का अर्थ जानते रहेंगे तो कंफ्यूजन कहीं नहीं होगी, हम सीधा सा दोनों में से अर्थ पहचान लेंगे कि हाँ इसका अर्थ ये होता है तो इसका भी अर्थ यही होगा और इसका ऑप्शन ये वाला सही होगा, तो हमारे अच्छे अंक आएँगे, ठीक है। और विलोम तो ऐसा टॉपिक है कि सभी वनडे एग्जाम्स में हिंदी में विलोम आता ही आता है, तो इसलिए इसको बिल्कुल मिस ना करिए, ध्यान से पढ़िए, नोट डाउन करिए, नोट्स बनाइए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है बर्बर। बर्बर का अर्थ होता है जो बहुत असभ्य प्राणी हो या बहुत असभ्य जीव जंतु प्राणी कुछ भी हो, असभ्य के, के लिए यूज किया जाता है। तो असभ्य का, बर्बर का विलोम क्या हो जाएगा? सभ्य, ठीक। दूसरा प्रश्न हम आता है, हमारा आता है प्रश्न उर्वर। उर्वर का अर्थ होता है जो बहुत उर्वरा शक्ति लिए होता है, बहुत उपजाऊ होता है, तो उसका विलोम हो जाएगा अनुपजाऊ या फिर अनुर्वर।
ठीक है? तीसरा प्रश्न, अब हम आते हैं तीसरे प्रश्न पे। तीसरा प्रश्न है सीधा। सीधा का अर्थ होता है बहुत सीधा, चाहे स्वभाव से या लाइन सीधी हो या कुछ भी, बहुत सीधा हो, तो उसका विलोम क्या हो जाता है? टेढ़ा। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारा है ध्वंस। ध्वंस का अर्थ होता है कि नष्ट हो गया हो, तो उसका विलोम हो जाएगा निर्माण। ठीक है, कोई चीज बना दिया गया हो, इसका मतलब कुछ नष्ट हो गया हो। नूतन, नूतन का अर्थ होता है बिल्कुल नया। ठीक है, तो बिल्कुल नया का क्या हो जाएगा? पुरातन, यानी कि पुराना। तरुण, तरुण का अर्थ होता है युवा, तो युवा का वृद्ध, वृद्ध हो जाएगा विलोम। वृद्ध का अर्थ बूढ़ा, तरुण का युवा या जवान और वृद्ध मीन्स बूढ़ा। अबला, अबला का अर्थ होता है जिसके बल ना हो। यह जनरली फीमेल्स के लिए यूज होता है, पर ऐसा नहीं है, ये लोगों की गलत धारणा या पूर्वाग्रह है, पूर्वाग्रह से ग्रसित लोग ऐसी बातें करते हैं। मैं आपको फिर बताती हूँ कि ये ऐसा कुछ नहीं है। अबला का विलोम हो जाएगा सबला, जो बहुत बल के साथ हो। हर्ष, हर्ष का अर्थ होता है प्रसन्नता या खुशी, उसका विलोम हो जाएगा विषाद। विषाद का अर्थ होता है दुख। ठीक है। संपन्न, संपन्न मतलब भरपूर हो जो, तो उसका विलोम हो जाएगा विपन्न, यानी कि कुछ भी जिसके ना हो। निर्धन, निर्धन का अर्थ होता है जिसके धन ना हो, धन के बिना, तो उसका विलोम हो जाएगा धनवान, यानी कि बहुत धन के साथ हो, जिसके पास बहुत धन हो। चुस्त, चुस्त का अर्थ होता है एक्टिव, यानी बहुत सक्रिय हो, तो उसका विलोम हो जाएगा सुस्त। ठीक है, सुस्त मतलब बहुत ढीला हो, ढीला भी मैं लिख देती हूँ कि बहुत एक्टिव बिल्कुल ना हो, सुस्त हो, आराम से बैठा रहता हो। अपव्यय, अपव्यय का अर्थ हो जाता है कि जो व्यय मतलब खर्चा करना, अप मतलब बेकार में खर्चा करना, तो उसका विलोम हो जाएगा मितव्यय। ठीक है, मितव्यय का अर्थ होता है कि बचाना। अल्पज्ञ, अल्प मतलब कम, ज्ञ मतलब ज्ञानी, कम ज्ञान जिसको हो, तो उसका हो जाएगा बहुज्ञ, यानी कि बहुत ज़्यादा ज्ञान हो। ठीक है, अगला शब्द हमारा आता है विज्ञ। विज्ञ का मतलब जिसका, जिसके पास भरपूर ज्ञान हो, तो उसका विलोम क्या हो जाएगा? अज्ञ। अज्ञ मतलब अज्ञानी, ज्ञान के बिना। ठीक है, अगला शब्द हमारा आता है अनुराग। अनुराग का अर्थ होता है किसी के प्रेम में रहना, तो उसका विलोम हो जाएगा विराग। प्रेम भाव इन सब चीजों से बिल्कुल दूर, वैराग्य हो गया, वैराग्य। अगला प्रश्न हमारा आता है उत्कर्ष। उत्कर्ष का अर्थ होता है कि बहुत ऊपर उठ रहा हो, तो उसका विलोम हो जाता है अपकर्ष। सॉरी, अपकर्ष। ठीक, अगला प्रश्न हमारा है संकल्प। संकल्प का अर्थ प्रतिज्ञा लेना, हम या किसी एक चीज पर स्थिर रह, एक, एक चीज पर स्थिर रहना, उसका विलोम हो जाएगा विकल्प। विकल्प मतलब बहुत सारे साधनों किसी एक पे वो रुका ना हो। मुखर, मुखर का अर्थ कि बोलने में बहुत एक्टिव हो, और उसका विलोम हो जाएगा मौन, बिल्कुल बोलता ही ना हो मौन मतलब। अवर, अवर का क्या हो जाएगा? प्रवर। ठीक, आवरण, आवरण मतलब कुछ उड़ाया हुआ हो, तो उसका विलोम हो जाएगा अनावरण, उस आवरण को हटा दिया गया हो, आवरण के बिना हो। ठीक, अगला प्रश्न हमारा आता है प्रवेश। ठीक है, प्रवेश का हो जाएगा, प्रवेश का अर्थ होता है घुसना, तो उसका हो जाएगा निकास, यानी कि निकल गया, यानी कि एंट्री एग्जिट वाला केस है। ग्रस्त, ग्रस्त का अर्थ होता है कि किसी चीज की गिरफ्त में हो, ठीक है, तो उसका हो जाएगा मुक्त। अगला प्रश्न अपेक्षा, किसी से बहुत उम्मीद करना, अपेक्षा का अर्थ होता है उम्मीद, तो उसका विलोम हो जाएगा उपेक्षा, कि किसी की उपेक्षा कर देना, किसी को बिल्कुल डिनाई कर देना। आलोक, आलोक का अर्थ होता है प्रकाश, तो उसका विलोम हो जाएगा तिमिर, तिमिर मीन्स अंधेरा। उन्मूलन, उन्मूलन मतलब कि किसी चीज को बिल्कुल नष्ट कर देना, ठीक है, जैसे कोई डिजीज या कुछ चलता है उसका उन्मूल, उन्मूलन कर देना। जैसे अभी तक हम बात करते थे कि पोलियो, पोलियो का उन्मूलन चल रहा था, तो उसका विलोम हो जाएगा रोपण।
ठीक, किसी चीज को लगा देना, इसको नष्ट कर देना, इसका लगा देना। अथ, अथ का अर्थ होता है कुछ शुरुआत करना, ठीक है, तो उसका विलोम हो जाएगा इति। इति मीन्स अंत। देखिए इति का एक और भी विलोम पहले बता चुकी हूँ। तो ये शब्दों को अलग-अलग मतलब समानार्थी शब्द होते हैं, इनको आप अलग-अलग याद रखिएगा, ठीक है। हाँ, आप <coughs> अथ का हो जाएगा इति। अगला शब्द हाँ हमारा आता है मृषण। मृषण का अर्थ होता है, मृषण का क्या हो जाएगा? रुक्ष, ठीक है। अगला शब्द हमारा आता है ग्राह्य, यानी ग्रहण करना, ग्रहण करने योग्य, उसका हो जाएगा अग्राह्य। शोषक, शोषक का मतलब शोषण करना या किसी को एक्सप्लॉइट करना, उसका हो जाएगा पोषक, यानी पालन पोषण करना। समास, समास देखिए समास शब्द आप पढ़ भी चुके हैं। समास शब्द जब आपके पास आएगा तो आपको इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाएगी कि समास का क्या हो जाएगा, ठीक है। तो जब भी हम समास की बात करते हैं तो वो किसी समास किसे कहते हैं, आपको परिभाषा याद करनी होगी। अगर आपने नहीं देखा है तो आप वीडियो जरूर देख लीजिए, ठीक है। उसका क्या हो जाएगा? व्यास। अभी इसको वीडियो के लिए मैं आपके लिए छोड़ देती हूँ और ये आपका आज का क्वेश्चन भी हो जाएगा। अगर आपने मेरा वीडियो देखा है तो आपको जरूर पता होगा कि समास कहते किसे हैं, ठीक है। तो आप आंसर आज का आपका क्वेश्चन ये मान लीजिए, इसको आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। हाँ, विलोम मैं आपको इसलिए बता दे रही हूँ कि आपको विलोम ढूंढने में, क्योंकि ये इसका विलोम बहुत मुश्किल है मिलना, आपको कहीं भी ढूंढेंगे तो इसलिए विलोम मैं बता देती हूँ। हाँ, समास का अर्थ क्या होता है ये आज आपका क्वेश्चन है, आप वीडियो देखिए, पढ़िए और कमेंट सेक्शन में इसका अर्थ लिखिए। हाँ, जिस अगर आपको नहीं मिलता है तो आप कमेंट सब या समझ में नहीं आया हो, वीडियो देखने के बाद भी आपको नहीं समझ में आया हो कि समास का अर्थ क्या है, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, मैं फिर से आपको समझाऊंगी या नेक्स्ट प्रैक्टिस वीडियो में फिर मैं ये क्वेश्चन आपका डिस्कस करूंगी, ठीक है। तो हमने बहुत सारे क्वेश्चन की फिर से प्रैक्टिस कर ली है, एक बार फिर उसको दोहरा लेते हैं जिससे आपको याद हो जाए। बर्बर, सभ्य, उर्वर, अनुर्वर, सीधा, टेढ़ा, ध्वंस, निर्माण, नूतन, पुरातन, तरुण, वृद्ध, अबला, सबला, हर्ष, विषाद, संपन्न, विपन्न, निर्धन, धनवान, चुस्त, सुस्त, अपव्यय, मितव्यय, अल्पज्ञ, बहुज्ञ, विज्ञ, अज्ञ, अनुराग, विराग, उत्कर्ष, अपकर्ष, संकल्प, विकल्प, मुखर, मौन, अवर, प्रवर, आवरण, अनावरण, प्रवेश, निकास, ग्रस्त, मुक्त, अपेक्षा, उपेक्षा, आलोक, तिमिर, उन्मूलन, रोपण, अथ, इत, मृषण, रोक्ष, ग्राह्य, अग्राह्य, शोषक, पोषक, समास, व्यास। ठीक है, इस तरह फिर हमने तीस क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर ली है, सबका अर्थ भी जान लिया है। हाँ, कई क्वेश्चन ऐसे हैं जिसके आ, और भी अर्थ होते हैं, समानार्थी शब्द होते हैं, यहाँ मैं पर्यायवाची बताऊंगी उसमें भी आपको मिलेंगे। ठीक है, तो इसलिए आप उन शब्दों को जितने भी बताती जा रही हूँ, अगर आपको ये लग रहा है रिपीट हो रहा है तो रिपीट नहीं हो रहा है, उसके अलग-अलग अर्थ हैं। जैसे हमने, मुझे लग रहा है कि मुखर मौन का भी दूसरे शब्द मैंने बताए हैं और अथ इति का भी दूसरा शब्द बताया है, तो इन सब शब्दों को आप मेंशन करते चलिएगा, हाईलाइट भी करते चलिएगा। ये पर्यायवाची में भी आपके काम आएंगे या समानार्थी शब्द होते हैं उसमें भी काम आएंगे, तो इन शब्दों को आप हाईलाइट जरूर करते चलिएगा। हाँ, शब्दों के अर्थ, सभी शब्दों के अर्थ आपको याद होने चाहिए, क्योंकि जब भी हमारा समानार्थी शब्द या पर्यायवाची शब्द आते हैं तो उसमें ये बहुत काम आता है। तो इसलिए बिल्कुल भी आप उसको ऐसा ना लीजिए कि हाँ ये नहीं आ सकता, ये ईजी है या मुझे आता है, ऐसा कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है। सब बिल्कुल सीरियस होके पढ़िए और आप इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस बार-बार करते रहिए। मैं और भी प्रैक्टिस सेट आपके लिए लेके आऊँगी। आपको वीडियो जरा भी पसंद आया तो लाइक तुरंत कर दीजिए। हाँ, क्वेश्चन भी अगर आपने जितने सॉल्व किए आपके नंबर आए, नंबर कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए कि तीस में से कितने नंबर आए। ठीक है, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नई प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।